हर टेक्नोलॉजी में कुछ Advantages होती हैं, कुछ Disadvantages होती हैं। अब वो जो Advantages हैं वो Disadvantages से ज़्यादा हो जाएं तो कम अज़ कम उसकी टेक्निकल फीजिबिलिटी हो जाती है। अब टेक्निकल फीजिबिलिटी से एक वाहिद फीजिबिलिटी नहीं होती, उसके अलावा इकोनॉमिक फीजिबिलिटी और बाकी चीज़ें भी उसमें देखनी होती हैं। उसमें फैक्टर जो होते हैं वो दूसरे होते हैं, वो जो हम अभी तक समझाते आते रहे, लेवलाइज कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी को समझना कि उसका क्या नतीजा होगा इन सबको ऐड ऐड करने के बाद, तो वो एक अलग सी बहस है। हम अभी सिर्फ इसको, हालांकि इसमें सारे economic factor, social factor, even political factor भी इसके अंदर है जो हम आपको डिस्क्राइब करेंगे, लेकिन ये सब चीज़ों को देखना पड़ता है। लेकिन ये इसमें एक अच्छी बात यह है कि Advantages बहुत ज़्यादा हैं, Disadvantages इस टेक्नोलॉजी में बहुत कम हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जो फ्यूल है इसके अंदर कोई ऐसा फ्यूल नहीं कंज्यूम नहीं हो रहा, कोई कोल बर्निंग पावर प्लांट नहीं है जिसमें कोयला जल रहा हो, कोई गैस पावर प्लांट नहीं है जिसमें गैस, कोई फ्यूल नहीं है। ये ये इसी वजह से तो इसे रिन्यूएबल कहते हैं ना। तो उसमें कोई कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन जब वो चल रहा है उस वक्त कोई नहीं है। इसका ये मतलब है कि है ही नहीं बिल्कुल। इनका भी इन्वायरमेंटल इस किस्म का गैस वगैरह एमिशन से ज़रूर होता है। जैसे मैंने आपको एक मरतबा जिक्र किया था इस बात का कि इतने इतनी सीमेंट लगती है कि टनों के हिसाब से सीमेंट लगती है। अब one of the most polluting industry is cement industry. एक तो P M two point five particle matter material जो है उसका एमिशन, और उसके अलावा जलाते हैं ना पत्थर को लेके उसको जलाते हैं तो उससे सीमेंट बनती है, पोर्टलैंड सीमेंट। तो वो जलाते कैसे हैं? वही गैस है, वही कोयला है, वही रिन्यूएबल है, नॉन रिन्यूएबल फ्यूल है। तो वो यकीनन उसका बड़ा इम्पैक्ट है इसके अंदर, क्योंकि कितनी बेतहाशा सीमेंट इसमें इस्तेमाल होती है, तो उसको भी कैलकुलेट करना पड़ता है इसकी इन्वायरमेंटल कॉस्ट को। लेकिन वो बहरहाल जब चलता है उस वक्त ये नहीं, वो न्यूक्लियर की तरह है बिल्कुल। न्यूक्लियर की भी बहुत सारा इम्पैक्ट है इन्वायरमेंटल कार्बन डाइऑक्साइड का, पहले जब चलना शुरू हो गया प्लांट फिर नहीं है। तो इन, इन, इसकी तरह ये भी है कि इनका बहुत ही कम, थोड़ा बहुत मेंटेनेंस वगैरह के अंदर जो होता है वो होता होगा। आ, जितना पानी आता है, जो इनका फ्यूल है वो पानी है, वो पानी वो अल्लाह मियाँ देता है, वो पानी नेचुरली आपके पास आता है। तो वो जब तक कि बारिश होती रहेगी, जब तक कि वो पानी चलता रहेगा, कोई मसला नहीं है, कोई हमें उसके लिए पैसे अलग से नहीं देने पड़ते। एक मतलब कंस्ट्रक्ट कर दिया आपने वो चीज़ जिसमें पानी जमा हो रहा है तो पानी हमेशा जमा होता रहेगा।
ग्रीन हाउस एमिशन गैस जितनी भी, कोई भी इसमें एमिशन नहीं है, मैथेन नहीं है। ये वैसे कभी कभी ऐसा हो जाता है। एक मतलब ब्राज़ील में एक प्लांट था जिसमें उन्होंने एक एक वो था पूरा फॉरेस्ट, उसको उन्होंने पानी से भर दिया था। और वो पानी फॉरेस्ट के जितने भी दरख्त थे ना, वो फिर जब सड़ने शुरू हो गए तो उसमें से मैथेन निकलना शुरू हो गई। तो वो एक बड़ा प्रॉब्लम था। लोग कहते थे भाई आपने क्या किया, आप कहते ये नॉन रिन्यूएबल है, नॉन इन्वायरमेंट के लिए अच्छा है, यहाँ से इतनी सारी मैथेन निकलनी शुरू हो गई। तो लेकिन वो एक मतलब जब वो निकल गई तो फिर वो केस ख़त्म हो गया। लेकिन वो उसको थोड़ा सा उसको देखना पड़ता है हमेशा। ऑपरेशन और मेंटेनेंस कॉस्ट तो इतनी ज़्यादा है ही नहीं। एक मेंटेनेंस है जो आपको डिसएडवांटेज बताऊंगा, जिसमें सारे सबसे ज़्यादा पैसे उसमें लगते हैं। बाकी चीज़ें कोई ऐसा नहीं है कि टू ये टाइट करना है वो टाइट करना है। कभी आप जाके देखें इनके टर्बाइंस कितने ह्यूज टर्बाइंस होते हैं और इतने मैसिव टर्बाइन होते हैं कि वो वो कुछ वो एक मरतबा लग गया तो समझ लीजिए कि पचास साठ सौ साल तक के वही टर्बाइन वैसी का वैसी चलता रहेगा। इतने रिजिड और इतने स्ट्रॉन्ग टर्बाइंस वगैरह होते हैं। बहुत ही रिलायबल टेक्नोलॉजी है, बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी, जितने भी थोड़े बहुत जो नुस्खे हैं उन्होंने पहले से निकाल दिए हैं उसके अंदर। <clears throat> रिन्यूएबल है ना, सारे पानी आया पानी गया फिर पानी आ गया, वो तो साइकिल तो चलता रहता है, वो वाला पानी वाला हाइड्रो साइकिल, तो उसके हिसाब से पूरी बिल्कुल पक्की रिन्यूएबल है। डिसएडवांटेज क्या है अब अब आप बताएं, तरबेला डैम के अंदर कितने पैसे लगे, अब वो जहाँ से शुरू हुआ था उसकी कॉस्ट क्या है, जहाँ पे ख़त्म हुआ था उसकी कॉस्ट क्या है। जो नॉन रिलायबिलिटी है ना पूरे इन्वेस्टमेंट के, वो एक बड़ा फैक्टर, इकोनॉमिक फैक्टर है जिसको देखना पड़ता है। हाइड्रोलॉजी डिपेंडेंट के जहाँ पे आपने लगाया वहाँ पे आया पानी आता है इतना कि नहीं आता। अब मंगला में दो तीन चीज़ें हो गई हैं सिल्ट की वजह से, जो मैं बताऊंगा अभी, पानी कम आता है तो उसकी वजह से थोड़ी सी परेशानी कभी कभी हो जाती है। तो वो जो उसकी लोकेशन है ना उसको देखना पड़ता है कि इतना पानी इसमें से आता है कि नहीं। सिर्फ पहाड़ होने का मतलब ये नहीं कि आप वहाँ पे hydro electric power power plant लगा दें। जैसे मैंने बताया कि वो यांगजी डैम बनाया था चाइना में, उसमें कितने सारे लोगों को इन्होंने रिहेबिटेट किया था कहीं और ले जाके, तो सारा अफेक्ट है पूरी सोसाइटी के ऊपर कि जहाँ पे लोग साल साल सारी नस्लों से रहते थे उनको वहाँ छोड़ के वहाँ से जाना पड़ा था। ये पाकिस्तान के डैमों में भी यही है, कुछ जगह पे ऐसी जगहें हैं, अब जैसे पिंडी में जो डैम है, रावल डैम है, उसमें भी वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम तो नहीं है, लेकिन वो जो पानी जो उन्होंने खड़ा किया है उसके नीचे एक मस्जिद है। जब पानी कम हो जाए तो मस्जिद का मीनार नज़र आ जाता है, क्योंकि वहाँ पहले एक कोई गांव हुआ करता था जो उन्होंने बिल्कुल भर भर दिया है, तो उसका थोड़ा सा मसला है। ये एक जो मज़े की बात है, फ़िश हैबिटेट, ये जो ये हर जगह नहीं होती ये प्रॉब्लम, बाज़ जगह होती है, अमेरिका में है ये प्रॉब्लम। ये वो वहाँ पे एक एक मछली होती है जिसे कहते हैं सैमन। सैमन जो है वो वो ऊपर पहाड़ी में से अंडे से निकलती है, फिर नीचे आती है, पूरा समंदर तक की जाती है, और उस तक जब बड़ी हो जाती है ना, फिर वापस उसी जगह जाती है जहाँ से वो निकली थी, फिर वहाँ जाके वो फिर अंडे देती है, फिर उसके दूसरा उसकी जनरेशन आती है, फिर वो साइकिल चला शुरू चलना शुरू हो जाता है। ये सब पहाड़ों में होता है, सैमन ज़्यादातर पहाड़ों में होती है। तो वो अब उसके बीच में अगर आप डैम लगा देंगे तो वापस कैसे जाएगी?
है ना, तो वो मछली को बड़ी परेशानी हो जाती है। तो जितने भी एनवायरमेंटली सेंसिटिव लोग हैं, बल्कि अगर सैमन ख़त्म हो गई तो फिर तो उसका भी एक इम्पैक्ट होगा ना, इकोलॉजिकल इम्पैक्ट। तो उसके लिए फिर कोई तरकीब ऐसी करनी पड़ती है कि किसी तरीके से सैमन को जाने का रास्ता दे दें। तो कभी कभी वो लैडर लगा देते हैं कि बिल्कुल डैम है, उसके साथ साथ एक लैडर लगा हुआ है, उसमें थोड़ा सा पानी आ रहा है और सैमन जो है वो पानी के अगेंस्ट तैर तय करती है ऊपर। कभी कभी जैसे रॉबर्ट मोसेस पावर प्लांट में है कि बकेट लगी हुई है नीचे, वो सैमन बकेट में आके जमा हो गई, उसको उठा के उन्होंने ऊपर लिफ्ट दे दी <laughs> सैमन को, वो भी खुश हो जाती है, हम भी खुश हो जाते हैं कि चलो सैमन तो मिलेगी खाने को और उसको इतना ऊपर तैरना नहीं पड़ा। तो इस किस्म की काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। और दूसरे कि पूरा एक दरिया बह रहा था, उसको आपने बंद करके उसका एक डैम बना दिया, तो जितना भी इकोसिस्टम है तो बिल्कुल बिल्कुल डिस्टर्ब हो गया ना। जैसे ये कोलोराडो रिवर अमेरिका में है, वो जब इन्होंने ग्रैंड कूली डैम बनाया ना, तो वो उसके नीचे जितनी भी हैबिटेट थी वो बिल्कुल ख़राब हो गई। तो अब हर साल दो तीन मरतबा उसको बहुत ज़ोर से खोल देते हैं पूरा डैम, कि सारा पानी जितने जाना था नीचे सब जगह भर जाए, तो फिर वो रिहेबिटेट हो जाती है, वो उनकी जो हैबिटेट है। और डिस्टर्बेंस ऑफ लोकल पॉपुलेशन तो मैंने आपको बताया थी। कुछ इनकी तो इनकी Disadvantages हैं, वो यकीनन उसको कंसीडर करना पड़ता है। एक लाइफ टाइम का प्रॉब्लम होता है इनका कि अब ये इतना बड़ा डैम बना है, तरबेला डैम बन गया, उसकी एक उम्र होगी ना, सौ साल होगी, दो सौ साल होगी, लेकिन उम्र तो होगी हर हर चीज़ की। तो एक उम्र के बाद फ़र्ज़ कीजिए वो उम्र हो गई उसकी, अब वो उसमें प्रॉब्लम ये है कि उस उम्र से ज़्यादा चलाएंगे वो डेंजरस हो जाता है, कि वो मैकेनिकली साउंड नहीं है। अगर <laughs> तरबेला डैम फॉर एग्जांपल खुदा ना खास्ता टूटा तो बहुत सारे लोगों को बहुत नुकसान होगा। तो वो एक उसको इशू है कि लाइफ टाइम ख़त्म होने के बाद उसको निकालेंगे कैसे, तो वो थोड़ा सी कंसीडरेशन है, वो बहुत बड़े पैमाने पे कंसीडरेशन है कि उसको आया उसको जानबूझ के तोड़ना चाहिए थोड़ा थोड़ा करके, ताकि वो एकदम से ना टूटे। और हादसात भी होते रहते हैं। ये देखें कितने सारे 1918 से उन्नीस सौ अट्ठावन तक के 33 मेजर डैम फेलियर। हर साल जब बारिशों का सीज़न आता है वो एक दो डैम फेल होना बहुत आसानी सी बात है दुनिया भर के अंदर। 1959 से 1965 तक के nine dams failed, means broken. अब ये दुनिया का जो सबसे मेजर डिज़ास्टर जो हुआ था हीनान प्रोविंस के अंदर, चाइना में, जो पूरा डैम टूट गया था 1975 के अंदर, तो ये देखें 86,000 to 230,000, quarter of a million people died, quarter of a million people died. ये तो पहले ही चाइनीज़ डेंसिटी इतनी ज़्यादा है ना, तो इस किस्म के डिज़ास्टर हमेशा ऐसा होता है कि वो उसका जो इवेंचुअल लॉस जो हो जाता है, ह्यूमन लॉस, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये चूँकि इतने बड़े पैमाने पे चीज़ है, तो जब ये टूटेगा तो वो यकीनन बड़े पैमाने पे उस पर लॉस ज़रूर होगा। तो ये एक दो कंसीडरेशंस हैं जिनको थोड़ा सा सोचना पड़ता है। इसका इसका एक इकोनॉमिक फैक्टर भी है, वो जो, जो उसका जो जो फार्मूला लगाते हैं, जो आपका इन्वेस्टमेंट के ऊपर कितना रिटर्न आ रहा है और उसके अलावा उसमें उसमें डिज़ास्टर पोटेंशियल कितना है, उसको कैलकुलेट करके फिर देखना पड़ता है कि आया ये डैम सही है कि नहीं है। कभी कभी जवाब आता है कि सही नहीं है तो फिर उसमें नहीं लगाया जाता।